नमस्कार दोस्तों मालवा के किसान चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है आज के वीडियो में हम एक एसे जुगार के बारे में चर्चा करने वाले हैं जो की बिना लाइट के चलता है बिना मशिन के चलता है और कोई इलेक्टरानिक समान नहीं है सिर्फ एक जुगार है ये चकरों के रूप में जुगार बनाया गया है जिसमें की स्वेब इनकी ग्रेडिंग की जाते है बिल्कुल किलीन हो जाता है बिल्कुल साप हो जाता है चाहे कितना ही कच्रा हो कितनी ही मिट्टी हो सब किलीन कर देता है तो समझते हैं इसको नजदीक से ये देखिए आप एक तरफ कच्रा निकलता है क्योंकि हमारे सोयगिन में ज्यादा मिट्टी नहीं थी तो ये मिट्टी को और इसमें जो डंखल थे या जो दाल थी ये इनको सबको इसने एक तरफ कर दिया है देख लीजिए आप ये और दूसरी तरफ इधर साप माल आता है ये देख लीजिए ये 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 हमारी आर्विये सम 11.35 है जिसको आज हम ग् ये किसानों का सबसे सस्ता जुगार और सबसे सस्ती ग्रेडिंग मशीन है और हमारे जो मालवा के लगबग ये मानके चलिए कि 95% किसान इस मशीन का उप्योग करते हैं और जो लोग नहीं करते हैं वो देख लीजिए कि ये जो मशीन है इसको मशीन ही कहते हैं बाकी ये मश नहीं है क्योंकि मेशिन उसको खा जाता है जो कि इलेक्ट्रोनिक होती है अब ये तो एक जुगार है जिसमें होता क्या है उपर से दिखाता हूं में आपको ये यहां पर सुयबीन डाली जाती है ये देख लिजए इसमें सुयबीन डली हुई है अब होता क्या है कि ये जो सुयबीन है ये सुयबीन यहां बीच में इसके उपर गिरती है यहां देखिए ये तिका तिका है इसके उपर गिरती है और इसके उपर गिरने के ब कीवल इसमें जो मिट्टी के बड़े कंकर होते है या जो बजन्दार होते हैं वह सुएबिन के साथ चले जाते हैं बाकि जो हलकी मिट्टी होती है वह एक तरफ आ जाती है और वह इन चक्रों में गूमते हैं कच्रा होता है उसको ये उचेड़ देती है एक तरफ कर देती है दाल को एक तरफ करती चली जाती है और हलका माल को एक तरफ इन चक्रों से एक तरफ करती चली जाती है ये देखिए कुछ माल यहां से अलग होगा कुछ माल फिर यहां बीच में से अलग होगा और फिर कुछ माल यहां से अलग होगा कुछ यहां से अलग होगा और कुछ यहां से अलग होगा और इस परकार से आखिर में फाइनल में कचरा एक तरफ होगा और यह किलीन माल एक तरफ होगा अब मैं आपको चालू करके दिखाता हूँ इसको कुछ नहीं है बिल्कुल ये देखिए थोड़ा सा इसमें कच्रा अठक दिया था इस परकार से इसकी प्रोसेस होती है और इस प्रोसेस से होता हुआ ये माल नीचे की तरफ आता है वह सोय दिन को अलग कर सकते हैं बहुत ही ख़ची है छोगे के भाव लगा है उसी खाउट जागा मेंगी है लोगे के भाव की ये मशीन है और भशाट में बहुत अच्छा रिजल्ड है ऑक्ति ना तो प्रेंट खा रही है ना इसमें किसी प्रक सब्सक्राइब कर सकते हैं तो दोस्तों यह हमारी आर्वेसम 1135 की ग्रेडिंग चल रही है और जो लोग लगातार कोल करते हैं मैसेज करते हैं कि आर्वेसम 1135 सुवेबिन की हम पैचान कैसे करें तो यह आप देख सकते हैं इसकी यह नाभी देख सकते हैं इसका रंग देख सकते हैं आर्वेसम 1135 जो सुवेबिन है यह हलका मटमेला रंग लिये होती है बिलकुल यह च काली होती है यहां पर कुछ लोगोंने गरबर क्या किया कि जो ब्लेक बार्ड स्वाव इन को और जिनकी जो नाभी काली होती है उन गयरोफ fino करे किसानों को बेश दिया तो ये देख सकते हैं आप रुए सम गयरा बेटी सु आ बिन है और इसकी ग्रेडिंग देख सकते हैं और उसकी grading करने के बाद का माल आप देख चुके हैं बहुत ही उपियोगी जुगाड है ये और इस जुगाड के माद्यम से हम अच्छे से स्वयविन को या स्वयविन की grading कर सकते हैं स्वयविन को साप सुत्रा कर सकते हैं तो दोस्तों अगर जुगाड अच्छा लगा हो वीडियो अच्छा लगा हो और हमारी आर्वियसम 11.35 इनकी अगर आपने पैचान की हो तो वीडियो को लाइक करें कमेंट करें और ज्यादस ज्यादस शेयर करें ताकि दूसरे किसानों के पास भी ये जुगाड पहुंच सके और अगर दूसरे किसान अगर इस वीडियो को देख रहे हैं और अगर वह भी ऐसे जुगाड को चाहते हैं तो मद्रदेश में कहीं पर भी आप चले जाए यह जुगाड मिल जाएगा आपको दुकानों पर और ज्यादा मेंगा नहीं है लोगे के बाव में आपको जुगा इसलिए फूरा जाता है तो दॉड़ा सा और हमने इसको पूरा खोल नहीं रखा है थोड़ा कम खोल रहा है इसलिए तो शायद आली जी वुजया है आपको जलता रहता है अगर इसलिए जादा गंठल नहीं है तो चलता रहता है आप लिए अगा नमस्ताओं को